हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel target CivilServices में। तो दोस्तों आज है पाँच जून। पाँच जून से जितने भी करंट अफेयर्स के क्वेश्चन बनेंगे सारे क्वेश्चन इस लेक्चर में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं जो कल क्वेश्चन आपसे पूछा था। तो क्वेश्चन था कि नासा के नए अध्यक्ष मतलब चेयरमैन कौन बने हैं। तो ये कौन बन गए दोस्तों? ये बन गए हैं बिल नेल्सन। यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन वन। तो यहाँ पर हम बात कर लेते हैं नासा की। नासा एक अमेरिका की स्पेस एजेंसी है। तो यहाँ पे नासा का जो मतलब है वो मैं आपको बता देता हूँ। तो National Aeronautics and Space Administration इसका ये फुल फॉर्म है। बात करें दोस्तों नासा की स्थापना की, तो इसकी स्थापना 29 जुलाई उन्नीस सौ अट्ठावन को की गई थी और इसका मुख्यालय वाशिंगटन डीसी में स्थित है। और जो अध्यक्ष बने हैं वो कौन बन गए हैं? बिल नेल्सन। ये भी आपको याद रखना है। और दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि हमारे टेलीग्राम चैनल पर डेली क्विजेस किए जा रहे हैं। यदि आपने अभी तक इसमें पार्टिसिपेट नहीं किया है तो पार्टिसिपेट जरूर करें। और ये ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों जो कि आने वाले सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। और दोस्तों साथ ही आपको मैं यहाँ पे बता दूं कि हमारे वीडियो के एंड में डेली एक क्वेश्चन पूछा जा रहा है जिसका जवाब आपको देना होता है। तो बहुत से बच्चों को मैंने देखा है, मतलब चौदह पंद्रह लोग ही ऐसे हैं जो इसका जवाब देते हैं और बहुत से बच्चे इसका जवाब नहीं दे रहे। तो दोस्तों ये ऐसे क्वेश्चन है जिसका जवाब आपको देना है, क्यों क्योंकि यहाँ पे मैं ऐसे कोई भी फालतू क्वेश्चन नहीं करवाता हूँ जो कि आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। तो आपसे रिक्वेस्ट है जो क्वेश्चन ऑफ the day रहता है उसका जवाब आप जरूर दीजिए। अब दोस्तों हम स्टार्ट करते हैं कल के क्वेश्चन का रिवीजन। तो पहला क्वेश्चन है कि इजराइल संसद ने किसे देश के ग्यारहवें राष्ट्रपति के रूप में चुना है? तो ये किसे चुना है? इसाक होंग को। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो निम्न में से किस भारतीय को हाल ही में इंटरनेशनल डेयरी फेडरेशन के सदस्य के रूप में चुना गया है? तो ये किसे चुना गया है? क्या है रुपिंदर सिंह सोढ़ी को। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन वन। और दोस्तों आपने अभी तक हमारे वीडियो लेक्चर को लाइक नहीं किया है तो लाइक जरूर कर दे, शेयर कर दे। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो इसे सब्सक्राइब भी जरूर करें। अगला क्वेश्चन है कि विश्व साइकिल दिवस कब मनाया गया है? तो ये कब मनाया गया है? ये मनाया गया है तीन जून को। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फोर। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। तो हाल ही में किस राज्य ने महिला व लड़कियों को निःशुल्क सैनिटरी पैड वितरण करने हेतु उड़ान योजना की शुरुआत की है? तो इसकी जो शुरुआत की है वो पंजाब राज्य ने की है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन वन। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो हाल ही में चर्चा में रहा भाषण चार द्वीप किस देश में स्थित है? तो ये स्थित है दोस्तों बांग्लादेश में। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option two. Next question है कि हाल ही में जारी आईसीसी महिला टी ट्वेंटी रैंकिंग में कौन शीर्ष पर रही है? तो शीर्ष पर रहने वाली जो महिला है वो है शेफाली वर्मा। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? Option two.
क्वेश्चन है कि 3 जून 2021 को नीति आयोग द्वारा जारी सतत विकास लक्ष्य भारत सूचकांक 2020 में कौन सा राज्य शीर्ष पर रहा है? तो इसमें शीर्ष पर रहने वाला जो राज्य है वो कौन सा है? केरल। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थर्ड। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो हाल ही में मुख्यमंत्री ममता बनर्जी के नए मुख्य सलाहकार के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो ये नियुक्त किया है दोस्तों अल्पन बंदोपाध्याय को। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू। चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो मैं चर्चा में रहा बन्नेरघट्टा राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? तो ये स्थित है दोस्तों कर्नाटक राज्य में। यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Option third. और आज का लास्ट क्वेश्चन है रिवीजन का कि विश्व स्वास्थ्य संगठन ने भारत में पहली बार पाए गए कोविड नाइन्टीन के दो वेरिएंट में से B point one point six one seven point one संस्करण को क्या नाम दिया है? तो इसे नाम दिया दोस्तों कप्पा। यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन वन। और ऐसे ही दूसरा जो नया वेरिएंट है वो कौन सा है? B one point six one seven point two. इस संस्करण को नाम दिया था दोस्तों डेल्टा। ये दोनों आपको याद रखना है। अब स्टार्ट करते हैं दोस्तों आज के करंट अफेयर्स। तो वीडियो को अभी तक आपने लाइक नहीं किया है तो लाइक जरूर कर दे और शेयर भी जरूर करें। अब स्टार्ट करते हैं दोस्तों पहले क्वेश्चन के साथ कि हाल ही में किस राज्य की सरकार ने कोरोना मुफ्त ग्राम प्रतियोगिता को शुरू किया है? तो ये शुरू किया है महाराष्ट्र राज्य की सरकार ने। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Option third. तो महाराष्ट्र सरकार ने कोरोना मुफ्त गांव प्रतियोगिता की घोषणा की है और इस प्रतियोगिता के तहत प्रत्येक राजस्व क्षेत्र से कोविड नाइन्टीन प्रबंधन को लेकर अच्छा काम करने वाले तीन ग्राम पंचायत को चुनकर पुरस्कार दिए जाएंगे। मतलब महाराष्ट्र के छह राजस्व मंडल में से तीन गांवों को सिलेक्ट किया जाएगा और उसमें भी जो गांव अच्छा प्रदर्शन करेंगे, मतलब तीन ग्राम पंचायतों को चुनकर इसमें पुरस्कार दिया जाएगा। और कैसे पुरस्कार दिए जाएंगे? तो जो फर्स्ट पायदान पर रहेगा, मतलब पहला पुरस्कार इनको पचास लाख रुपए का मिलेगा और दूसरा जो मिलेगा वो पच्चीस लाख रुपए का और तीसरा पंद्रह लाख रुपए का, का पुरस्कार दिया जाएगा। यहाँ पे हम बात कर लेते हैं महाराष्ट्र राज्य की, जिसकी राजधानी मुंबई है। वर्तमान में यहाँ के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे जी है और यहाँ के जो गवर्नर है वो भगत सिंह कोश्यारी है। बात करें यहाँ के मुख्य न्यायाधीश की, ये तो दीपांकर दत्ता है। और यहाँ पे जो महाराष्ट्र की लोकसभा सीट है वो अड़तालीस, राज्यसभा सीट उन्नीस और विधानसभा सीट दो सौ अट्ठासी है। ये भी आपको याद रखना है। अब चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हाल ही में जारी Times Higher Education Asia University ranking 2021 में कौन सा संस्थान देश में शीर्ष स्थान पर रहा है? तो देश में शीर्ष स्थान पर रहने वाली जो संस्था है वो है दोस्तों भारतीय विज्ञान संस्था बेंगलुरु। यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option two.
अगर यहाँ पे दोस्तों हम बात करें कि जो Times Higher Education Asia University ranking 2021 में शीर्ष स्थान पर कौन रहा है, तो शीर्ष स्थान पर रहा है दोस्तों सिंघुआ विश्वविद्यालय जो कि चीन का है, और सेकंड स्थान पर रहा है पेकिंग यूनिवर्सिटी जो कि चीन की है। तो ये भी आपको याद रखना है। और यहाँ पर दोस्तों हम बात करें टॉप हंड्रेड की, तो उसमें भारत के तीन संस्थानों ने टॉप किया है। तो इसमें जो सैंतीसवां स्थान है वो किसका है? भारतीय विज्ञान संस्था का। और पचपनवा जो स्थान है वो आईआईटी रोपड़ का है। और यहाँ पे हम बात करें दोस्तों अठहत्तरवां स्थान है किसका? आईआईटी इंदौर का। तो याद रखना है आपको कि जो भारत देश में अगर शीर्ष स्थान पर बात करें तो शीर्ष स्थान पर है भारतीय विज्ञान संस्था बेंगलुरु। और साथ ही दोस्तों यहाँ पर हम बात कर लेते हैं कि जो time person of the year 2020 रहे थे वो कौन रहे थे? तो ये रहे थे जो बाइडेन जो कि अमेरिका के राष्ट्रपति है, और इन्हीं के साथ रही थी कमला हैरिस जो कि अमेरिका की उपराष्ट्रपति है। और साथ ही यहाँ पे आपको बताना है कि Times person of the year 2019 कौन रही थी, 2019 कौन रही थी, इसका जवाब आपको कमेंट सेक्शन में देना है। अब चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो हाल ही में बिहार के मुख्यमंत्री ने इंजीनियरिंग और मेडिकल कॉलेज में लड़कियों के कितने प्रतिशत आरक्षण की घोषणा की है? तो इसमें जो घोषणा की है दोस्तों वो 33% आरक्षण की की है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फोर। तो यहाँ पर दोस्तों हम बात कर रहे हैं बिहार की, जिसकी राजधानी पटना है। वर्तमान में बिहार के जो मुख्यमंत्री है वो नीतीश कुमार है और यहाँ के जो गवर्नर है वो फागू चौहान है। बात करें यहाँ के मुख्य न्यायाधीश की तो ये संजय करोल है। यहाँ पे हम दोस्तों साथ ही बात कर लेते हैं बिहार राज्य की लोकसभा सीट की, तो ये 40, राज्यसभा सीट 16 और विधानसभा सीट दो है। अगला क्वेश्चन है कि 2 जून 2021 को अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार 2021 से किसे सम्मानित किया गया है? तो ये सम्मानित किया है दोस्तों डेविड डायोप को। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन फोर। तो डेविड डियोप को उनके उपन्यास at night all blood is black के लिए अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया है। और यह उपन्यास प्रथम विश्व युद्ध के दौरान फ्रांस के लिए लड़ने वाले सेनेगल की कहानी पर आधारित है। और दोस्तों जो डेविड डियोप है यह पुरस्कार जीतने वाले पहले फ्रेंच लेखक बन गए हैं, तो ये भी आपको याद रखना है। अब चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो 3 जून 2021 को भारतीय वायुसेना के उप प्रमुख के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो ये नियुक्त किया है दोस्तों एयर मार्शल विवेक राम चौधरी को। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन वन, मतलब air marshal H S Arora की जगह किसने ली है? तो विवेक राम चौधरी ने। यहाँ पे हम बात कर लेते हैं भारतीय वायुसेना की, मतलब इंडियन एयरफोर्स की, जिसकी स्थापना 8 अक्टूबर 1932 को की गई थी।
और मुख्यालय नई दिल्ली में स्थित है। वायुसेना के अध्यक्ष की बात करें तो ये है दोस्तों air chief marshal R K S Bhadauria, ये भी आपको याद रखना है। तो क्वेश्चन है कि हाल ही में कहाँ मेंढक की एक नई प्रजाति लिटोरिया मीरा खोजी गई है? तो ये खोजी गई है दोस्तों न्यू गिनी में। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थर्ड। और ये आप देख सकते हो दोस्तों, ये है लिटोरिया मीरा, जो कि हाल ही में न्यू गिनी में एक मेंढक की नई प्रजाति खोजी गई है। और ये दोस्तों जो लिटोरिया मीरा इसका नाम रखा है, इसका मतलब क्या होता है यहाँ पे आपको मैं बता दूं, इसका मतलब होता है आश्चर्य, अजीब, अजीब तरह की दिखने वाली चीज। तो यहाँ पे दोस्तों हम बात कर रहे हैं जो न्यू गिनी है इसकी राजधानी की, तो इसकी राजधानी है पोर्ट मोरेस्बी और मुद्रा है दोस्तों पापुआ न्यू गिनी कीना, ये भी आपको याद रखना है। और यहाँ पर और कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो मैं आपको बता देता हूँ। तो दुनिया का सबसे बड़ा द्वीप कहाँ पर स्थित है? तो ये न्यू गिनी में स्थित है। और दुनिया का सबसे बड़ा द्वीप जो है वो ग्रीनलैंड है, जो कि भौगोलिक रूप मतलब जियोग्राफिकली यह नॉर्थ अमेरिका में स्थित है। अगर यहाँ पे हम बात करें कि जो ग्रीनलैंड है कि इसके पॉलिटिकली रूप से देखें, मतलब राजनीतिक तौर पर देखें, तो ये डेनमार्क में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों यहाँ पर कि हाल ही में जारी एफ I H विश्व रैंकिंग में किस देश की हॉकी टीम शीर्ष पर रही है? तो इसमें शीर्ष पर रहने वाली है बेल्जियम की हॉकी टीम। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? ऑप्शन टू। अगर यहाँ पर हम भारत की बात करें तो भारत का जो रैंक है वो कौन सा है? फोर्थ है, ये भी आपको याद रखना है। यहाँ पर हम बात कर लेते हैं दोस्तों एफ I H की, मतलब इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन की, जिसकी स्थापना 7 जनवरी 1924 को की गई है और इसका मुख्यालय लुसाने स्विट्जरलैंड में स्थित है। अध्यक्ष की बात करें तो ये नरेंद्र बत्रा है और जो सीईओ है दोस्तों वो कौन है? फेरेन टेरी है, ये भी आपको याद रखना है। और अध्यक्ष नरेंद्र बत्रा है, ये है दोस्तों नरेंद्र बत्रा जो अब अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ के अध्यक्ष है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में किस देश के पूर्व प्रधानमंत्री और राष्ट्रपति अनिरुद्ध जगन्नाथ का इक्यानवे साल की उम्र में निधन हो गया है? तो ये है दोस्तों मॉरिशस के प्रधानमंत्री और राष्ट्रपति अनिरुद्ध जगन्नाथ। यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन टू। और ये है दोस्तों अनिरुद्ध जगन्नाथ, जिनका इक्यानवे साल की उम्र में निधन हो गया है। और यहाँ पर हम बात करें मॉरिशस की, जिसकी राजधानी पोर्ट लुइस है। राष्ट्रपति है दोस्तों पृथ्वीराज सिंह रूपन और प्रधानमंत्री है यहाँ के प्रवीण जगन्नाथ और यहाँ की जो मुद्रा है वो रूपी है, तो ये भी आपको याद रखना है। अब चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो संयुक्त राष्ट्र वैश्विक सतत परिवहन सम्मेलन 2021 का जो आयोजन है वो किस देश में होगा? तो इसका आयोजन होने वाला है दोस्तों चीन में। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Option one.
तो 2021 में संयुक्त राष्ट्र वैश्विक सतत परिवहन सम्मेलन का जो दूसरा संस्करण है, इसको आयोजन चीन में किया जा रहा है और ये दोस्तों 14 से 16 अक्टूबर 2021 तक आयोजित किया जाएगा चीन की राजधानी बीजिंग में। और इस सम्मेलन का जो उद्देश्य है वो क्या है? तो दुनिया भर में स्थायी परिवहन प्राप्त करने की दिशा में अवसरों, चुनौतियों और समाधान पर ध्यान केंद्रित करने पर इसमें चर्चा की जाएगी। और आज का जो लास्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में आलोक कुमार किस राज्य के नए मुख्य सचिव बने हैं? तो ये बन गए दोस्तों त्रिपुरा के। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन टू। तो यहाँ पर हम बात करें दोस्तों त्रिपुरा की, जिसकी राजधानी अगरतला है। वर्तमान में यहाँ के जो मुख्यमंत्री है वो श्री बिप्लब कुमार देव है और यहाँ के जो गवर्नर है वो श्री रमेश बैस है, ये भी आपको याद रखना है। हम बात करें त्रिपुरा की विधानसभा सीट की, तो ये साठ, राज्यसभा सीट एक और लोकसभा सीट दो है, ये भी आपको याद रखना है। और दोस्तों आज का जो क्वेश्चन ऑफ the day है वो देख लेते हैं। तो इससे पहले दोस्तों आपने अभी तक हमारे वीडियो लेक्चर को लाइक नहीं किया है तो इसे लाइक जरूर कर दे, शेयर कर दे। आपको हमारी मेहनत अच्छी लगती हो तो इसे जरूर लाइक करें। और आज का जो क्वेश्चन ऑफ the day है आपके लिए कि भारत की प्रथम महिला मुख्यमंत्री कौन थी, तो इसका सही जवाब आपको देना है और साथ ही आपको ये बताना है कि ये कौन से राज्य की पहली महिला मुख्यमंत्री थी। तो दोस्तों आज का वीडियो लेक्चर है वो यहीं पर एंड हो रहा है। अगर आपको ये वीडियो लेक्चर आपको अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो इसे सब्सक्राइब भी जरूर करें। Thank you so much guys for watching this video.